जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए MP police constable exam 2023 की प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए लेकर आए हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 6, जिसमें हमने आप लोगों के लिए जीके, जीएस, mpgk और साइंस के क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपके आने वाले कांस्टेबल एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, हाल ही में बांद्रा बरसोबा समुद्री मार्ग का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है कि जो महाराष्ट्र अर्थात मुंबई में बांद्रा बरसोबा समुद्री मार्ग है, इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, वीर दामोदर सावरकर के नाम पर बांद्रा बरसोबा समुद्री मार्ग का नाम रखा गया है। इस ब्रिज का नया नाम स्वतंत्र वीर सावरकर बांद्रा बरसोबा सी ब्रिज होगा। और अगर बात की जाए महाराष्ट्र राज्य की राजधानी की तो वह है मुंबई और महाराष्ट्र के जो सीएम है वह है एकनाथ शिंदे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर सेकंड में, गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर की थी? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, सैन फ्रांसिस्को में। गदर पार्टी की स्थापना जो है लाला हरदयाल जी के द्वारा सैन फ्रांसिस्को में की गई थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक देश है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक देश है। तो राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका जो करेक्ट आंसर है वह क्या होगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, चीन। चीन जो है यह विश्व का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक देश है। चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। और रेशम की खोज है यह किस देश में की गई थी यदि आपसे पूछा जाए तब भी आपका आंसर होगा चीन में की गई थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, जोगेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है जोगेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, चंदेरी में। जोगेश्वरी देवी का जो मेला है यह चंदेरी में लगता है। चंदेरी को मालवा का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। चंदेरी से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है जो अभी फॉरेस्ट एग्जाम 2023 में पूछा गया कि महाभारत काल में चंदेरी पर किसका शासन था? तब आपका आंसर होगा शिशुपाल का। महाभारत काल में चंदेरी पर शिशुपाल का शासन था और चंदेरी में बैजू बावरा का मकबरा भी स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहां पर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा जा रहा है, माउंटबेटन योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आप लोगों को दिए गए ऑप्शंस में से बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए यहां पर ये थोड़ा सा अधूरा है, यहां पर नहीं भी लिखा आएगा, ठीक है। तो आप लोगों को बताना है कि इनमें से कौन सी माउंटबेटन योजना के बारे में असत्य कथन है। तो इसे 3 जून 1947 को अपनाया गया था, यह भी बिल्कुल सही है। तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं ताकि आप इसका आंसर बता पाएं। माउंटबेटन योजना की घोषणा जो है 3 जून 1947 को माउंटबेटन द्वारा की गई थी।
इसके तहत तत्कालीन भारत का दो देशों भारत एवं पाकिस्तान में विभाजन किया जाना था। माउंटबेटन ब्रिटिश भारत के अंतिम वायसराय थे तथा स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे। तो यहाँ पर इसमें असत्य कथन की बात की गई, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका राइट आंसर होने वाला है कि देश को दो डोमिनियन यानी भारत और पाकिस्तान में विभाजित नहीं किया जाएगा। ये एक असत्य कथन है, क्योंकि इस योजना के तहत पूर्व भारत का भारत और पाकिस्तान दो नए देशों में विभाजन किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसका नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। इसका करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 4 रेड क्लिफ। भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसे रेड क्लिफ के नाम से जाना जाता है और रेड क्लिफ रेखा का जो निर्धारण है वह सर सिरिल रेड क्लिफ के द्वारा किया गया था। यह भी आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। रेड क्लिफ रेखा भारत पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय रेखा है और इसका निर्धारण किया गया था सिरिल रेड क्लिफ के द्वारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है अंबुबाची का मेला किस राज्य में मनाया जाता है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में आजकल पूछा जाता है, लोकप्रिय क्वेश्चन हो गया एग्जाम का, तो आपको बताना है करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट असम। अंबुबाची का जो मेला है यह असम के गुवाहाटी में कामाख्या देवी मंदिर में आयोजित किया जाता है। तो अब यहाँ से तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि अंबुबाची का मेला कहाँ लगता है, तो आपको ऑप्शन में कभी गुवाहाटी भी दिया जा सकता है, तो आप आंसर गुवाहाटी लगाएंगे क्योंकि असम के गुवाहाटी में किस मंदिर में इसका आयोजन किया जाता है, तो आपका आंसर होगा कामाख्या देवी मंदिर में इसका आयोजन किया जाता है। चलिए बढ़ते, और ये किस माह में आयोजित किया जाता है अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा जून माह में आयोजित किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है किस राजा ने अपनी राजधानी को उज्जैन से धार स्थानांतरित किया जहां उन्होंने संस्कृत अध्ययन के लिए एक विश्वविद्यालय की स्थापना की। तो दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड राजा भोजदेव ने। राजा भोज जो कि परमार वंश के नवे राजा थे, इन्हीं के नाम पर प्रदेश की राजधानी भोपाल का नाम पड़ा है। पहले भोपाल का नाम भोजपाल था जिसे बदलकर भोपाल कर दिया गया और इन्होंने भोपाल के नज़दीक भोजपुर शहर की स्थापना की जहां पर इन्होंने शिव मंदिर का निर्माण कराया। और यहां पर जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है कि धार में जो संस्कृत विद्यालय है या विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना किसने की थी, तब भी आपका आंसर होगा राजा भोजदेव ने की थी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के संबंध में गलत कथन का चयन करें। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के संबंध में गलत कथन का चयन करें। चार ऑप्शन में से आप लोगों को राइट आंसर आपको बताना है, जल्दी से देखिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इस लीग ने बंगाल के विभाजन का विरोध किया था। यह बिल्कुल गलत कथन है इसके बारे में, ठीक है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है यह मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल चाहता था, यह कथन सत्य है। मुस्लिम जमींदारों और नवाबों ने एक समूह ने अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन किया था, यह भी सही है। अगर आपसे पूछा जाए कि मुस्लिम लीग का गठन कब किया गया था, तब आपका आंसर होगा वर्ष 1906 में आगा खां और सलीमुल्लाह खां ने मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, 1853 में अंग्रेजों ने नागपुर राज्य पर कब्जा कर लिया, जिसमें अन्य क्षेत्रों के साथ साथ मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र शामिल था, आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, दक्षिण पूर्व। 1853 में अंग्रेजों ने नागपुर राज्य पर कब्जा कर लिया, जिसमें अन्य क्षेत्रों के साथ साथ दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश का भाग भी शामिल था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, उत्तर भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ खोला गया है? हाल ही का करंट अफेयर है, बिल्कुल राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि उत्तर भारत का जो चिड़ियाघर है कहाँ खोला गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताएंगे, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जम्मू कश्मीर में। उत्तर भारत का सबसे बड़ा जो चिड़ियाघर है यह जम्मू कश्मीर में खोला गया है और इसका नाम जो है वह जम्मू चिड़ियाघर है, ठीक है। अच्छे से याद रखेंगे कि इसका नाम क्या है, जम्मू चिड़ियाघर या जम्मू जू है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप लोग MP police constable exam 2023 और एमपीएसआई एग्जाम 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हाल ही में एमपी गवर्नमेंट के द्वारा कंडक्ट कराई गई MP police constable exam 2022, आबकारी कांस्टेबल एग्जाम 2023, पटवारी एग्जाम 2023 और एमपी फॉरेस्ट जेल प्रहरी सहायक जेल अधीक्षक एग्जाम 2023 और साथ ही ग्रुप 4 एग्जाम 2023, ग्रुप 4 और असिस्टेंट ग्रेड 3 एग्जाम 2023, इन सभी एग्जाम के जो हाल ही में कंडक्ट कराएंगे इनकी सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इन सभी की लिंक दी गई है, आप आसानी से वहां पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कर कर भी हमसे आसानी से ये सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले MP police constable, MPSI और एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम में आप लोगों का सिलेक्शन आसानी से हो पाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है आप लोगों से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भीमबेटका किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का Option number second rock shelter के लिए। भीमबेटका की गुफाएं रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित है। यह आदिमानव कालीन शैलाश्रय और शैलचित्र है। इन गुफाओं की खोज विष्णु श्रीधर बाकणकर के द्वारा की गई थी। यह क्वेश्चन हाल ही में फॉरेस्ट और पटवारी दोनों ही एग्जाम में पूछा गया था कि भीमबेटका की गुफाओं की खोज किसने की थी। आंसर होगा विष्णु श्रीधर बाकणकर ने। और इन गुफाओं को किस वर्ष में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था, यह भी हाल ही में फॉरेस्ट एग्जाम 2023 में पूछा गया। तब आपका आंसर होगा वर्ष 2003 में भीमबेटका की गुफाओं को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है, सैलानी द्वीप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो राइट आंसर आप लोगों को बताना है कि जल्दी से सैलानी द्वीप किस स्थान पर स्थित है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड ओमकारेश्वर में। सैलानी द्वीप जो है यह ओमकारेश्वर में स्थित है। ओमकारेश्वर खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर बना एक द्वीप है जिस पर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर स्थित है और ओमकारेश्वर में शंकराचार्य की गुफाएं भी स्थित हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की विभिन्न प्रजातियां पाई जाती हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, 7 प्रजातियां। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की 7 प्रजातियां पाई जाती हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना और छतरपुर जिलों में फैला हुआ है। इसे वर्ष 1994 में भारत सरकार ने टाइगर परियोजना में शामिल किया था। ये क्वेश्चन आपसे पटवारी एग्जाम 2023 में पूछा गया कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। आंसर होगा 1994 में। और यह ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें देश का पहला रेप्टाइल पार्क विकसित किया जा रहा है। तो ये क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि देश का पहला रेप्टाइल पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है, तो आपका आंसर होगा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो है यह जंगली भैंसों के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, हाल ही में विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया गया, तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड 31 मई को। हाल ही में 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में लिंगानुपात 1000 से अधिक नहीं है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है जनगणना 2011 के अनुसार इनमें से मध्य प्रदेश का कौन सा जिला है जिसमें लिंगानुपात 1000 से ज्यादा नहीं है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, सीहोर जिले में। सीहोर जिले का जो लिंगानुपात है वो 918 महिलाएं प्रति हजार पुरुष पर हैं। सीहोर जिले में देश का पहला आवासीय खेल विद्यालय स्थित है। तो यह पूछा जा सकता है कि देश का पहला आवासीय खेल विद्यालय कहाँ स्थित है? आंसर होगा सीहोर जिले में। सीहोर जिले के बुदनी में रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना स्थित है। सीहोर जिला जो है यह भोपाल संभाग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में शहरी आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताएंगे, करेक्ट आंसर यहाँ पर होने वाला है ऑप्शन नंबर फर्स्ट इंदौर। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक शहरी आबादी वाला शहर जो है, ठीक है, वह कौन सा है? तो आपका आंसर होगा इंदौर होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इंदौर जो है यह मध्य प्रदेश का सर्वाधिक नगरीकृत शहर है। इसे मध्य प्रदेश की खेल राजधानी और व्यावसायिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, हाल ही में विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट 1 जून। हाल ही में विश्व दुग्ध दिवस जो है यह 1 जून को मनाया गया था और इस वर्ष इसकी जो थीम थी विश्व दुग्ध दिवस की वह थी आनंद डेयरी। क्या थी इस वर्ष इसकी थीम? आनंद डेयरी इसकी थीम थी। और भारत में जो श्वेत क्रांति का जनक है डॉक्टर वर्गीस कुरियन को माना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा है मध्य प्रदेश में कितने औद्योगिक केंद्र विकास निगम स्थित हैं? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। पूछा गया मध्य प्रदेश में कितने औद्योगिक केंद्र विकास निगम स्थित है? तो करेक्ट आंसर जो होने वाला है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, 7 औद्योगिक केंद्र विकास निगम स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा है क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर जल्दी से सभी लोग बताएंगे। दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है option number second, green house गैसों के उत्सर्जन में कमी से संबंधित है Kyoto protocol. Green house gas की जो सबसे प्रमुख गैस है वह कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। ग्रीन हाउस प्रभाव से ग्लोबल वार्मिंग का खतरा बढ़ रहा है, जिससे पर्वतों पर जमी बर्फ पिघलने का खतरा बढ़ रहा है, जिससे समुद्र तल का जो समुद्र तल है वह बढ़ेगा। ठीक है, समुद्र तल का जो स्तर है वह बढ़ेगा, जिससे समुद्र के आसपास स्थित शहर जलमग्न हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अब हमारे स्टार्ट होते हैं साइंस के क्वेश्चन। हमने जीके, जीएस, mpgk और करंट अफेयर के सारे क्वेश्चन पढ़ लिए हैं। तो अब साइंस के क्वेश्चन में आप तो आखिरी तक बने रहना। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो सभी फटाफट वीडियो को लाइक करें और जो चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें MP police constable exam 2023 में सिलेक्शन पाने के लिए। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है खालिस्तान वे रसायन होते हैं जिन्हें मारने के लिए खरपतवारों पर छिड़काव किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है, देखिए खरपतवार मारने के लिए किसका यूज किया जाएगा? खरपतवार नाशी का। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा। खरपतवार नाशी वे रसायन होते हैं जो खरपतवार मारने के लिए यूज किए जाते हैं। और खरपतवार किन्हें कहते हैं? तो फसलों के साथ उगने वाले वे अवांछनीय पौधे जो फसलों की वृद्धि को नुकसान पहुंचाते हैं खरपतवार कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है खालिस्तान इलेक्ट्रॉनिक कचरे को संदर्भित करता है जिसमें बेकार हो चुके पुराने इलेक्ट्रॉनिक उपकरण शामिल हैं। तो इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो उस इलेक्ट्रॉनिक कचरे को संदर्भित करता है जो बेकार हो चुके हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, ई अपशिष्ट। ई अपशिष्ट इलेक्ट्रॉनिक कचरे को संदर्भित करता है जिसमें बेकार हो चुके पुराने इलेक्ट्रॉनिक उपकरण शामिल होते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य कवक है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से कौन सा खाद्य कवक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, अगिरिकस जो है यह खाद्य कवक है जिसे खाया जाता है। और कवकों के जो अध्ययन है इसे क्या कहा जाता है अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा माइकोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा एक विषम है। दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर आपको बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड, उभयचर। उभयचर जो है दिए गए ऑप्शंस में से एक विषम शब्द है। देखिए बाकी ये सभी क्या है अपने अपने क्षेत्र से संबंधित हैं और उभयचर जो है यह जल और थल दोनों पर रह सकता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है भोजन किस डिग्री सेल्सियस पर सुरक्षित रहता है, कितने डिग्री सेल्सियस पर सुरक्षित रहता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से सभी लोग इसका आंसर कर दीजिए। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। भोजन जो होता है यह 4 डिग्री सेल्सियस पर सुरक्षित रहता है। तो इसका correct answer option number first होने वाला है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है किसमें आकर्षण बल अधिकतम होता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया इनमें से किसमें आकर्षण बल अधिकतम होता है। तो राइट आंसर होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर 3, ठोसों में आकर्षण बल अधिकतम होता है। ठोसों के जो अणु होते हैं यह परस्पर एक दूसरे से यहां पर देखिए इस प्रकार से पास पास और परस्पर एक दूसरे से अधिकतम बल के साथ जुड़े होते हैं। तो यहाँ पर आकर्षण बल किसमें अधिकतम होता है, तो आपका आंसर होगा ठोसों में अधिकतम होता है। गैसों के अणुओं में आकर्षण बल न्यूनतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है वनस्पति से वनस्पति तेल के निर्माण में निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग किया जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, हाइड्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक 1 होता है और इसका परमाणु भार भी 1 होता है। ठीक है, इसके 3 समस्थानिक होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। प्रोटियम जो होता है 1H1 होता है, ड्यूटेरियम 1H2 होता है, ट्राइटियम जो होता है 1H3 होता है। तो यहाँ पर पूछा गया है वनस्पति से वनस्पति तेल के निर्माण के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है। आंसर होगा हाइड्रोजन। वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण में उत्प्रेरक के रूप में किस धातु का उपयोग किया जाता है अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा निकल धातु का उपयोग किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता है कि वनस्पति तेल या वनस्पति घी के हाइड्रोजनीकरण में उत्प्रेरक के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, तब आपका आंसर होगा निकल का उपयोग किया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है इवेंजेलिस्टा टोरिसिली किसके आविष्कारक है? तो आपसे पूछा गया है कि टोरिसिली ने इनमें से किसका आविष्कार किया है। आप सभी ने पढ़ा होगा 11th और 12th और 10th class में भी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बैरोमीटर का। टोरिसिली ने बैरोमीटर का आविष्कार किया। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है जिसमें पारे का यूज किया जाता है। यह भी आप लोगों को याद रखना है कि बैरोमीटर में किसका यूज किया जाता है, तब आपका आंसर होगा पारे का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है ORS का फुल फॉर्म क्या होता है। जो ORS घोल होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का option number 3, oral rehydration solution, ORS का फुल फॉर्म होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर किसी वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? क्या बोला गया है? विद्युत धारा अर्थात कि करंट का यूज करके किसी पदार्थ पर किसी अन्य वांछित धातु की परत निक्षेपित या चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, विद्युत लेपन कहा जाता है। करंट का या विद्युत धारा का यूज करके किसी पदार्थ पर अन्य धातु की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहा जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये आज के हमारे टॉप 30 क्वेश्चन थे GK, GS, MP GK, current affair और साइंस के, जो कि हम आप लोगों के लिए लेकर आए थे। साथ ही हमने यहाँ पर आप लोगों के लिए क्विज भी रखी है जिसका आंसर आप लोगों को हमें कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, सांची पहाड़ी की चोटी पर असली पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। और साथ ही आप लोगों को जितनी भी PDF file दिखाई गई है, अगर आपको यह सभी डाउनलोड करना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके भी हमसे आसानी से ये सारी PDF प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें, ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।